Hello and welcome back to our YouTube channel Padhai With GURU CHELA. My dear students, I hope all are you doing well and taking proper care of yourself. Dear students, इसके पहले के वीडियो में हमने ऑफलाइन एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग जो भी बेसिक स्ट्रेटजी हो सकती थी उसको बताने का, समझाने का प्रयास किया, आपको समझाने का प्रयास किया कि आप किस प्रकार अपने ऑफलाइन एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपेयर हो सकते हैं, how to prepare for the exam, क्या पढ़ सकते हैं एंड कैसे पढ़ सकते हैं एंड जो अच्छे स्कोर हैं, अच्छे जो मार्क्स हैं वो कैसे अचीव कर सकते हैं। क्या आपको previous year question paper solve करने चाहिए या फिर नहीं, क्या आपको टेन ईयर जो गाइड आती है वो लेनी चाहिए या नहीं, अगर आप ले चुके हैं तो उसका किस प्रकार आपको यूज़ करना है, इस बारे में हमने इसके पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। वहीं आज इस वीडियो के अंदर जो कि ऑफलाइन एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग स्ट्रेटजी एंड टिप्स से रिगार्डिंग पार्ट टू है, इस वीडियो में हम बेसिकली कुछ ऐसी बेसिक टिप्स के बारे में बताने का प्रयास करने जा रहे हैं जिनको आजमा कर, जिनको आप यूज़ कर कर, जिनको आप फॉलो कर कर अपने एग्जामिनेशंस में अच्छे स्कोर जो हैं वो अचीव कर सकते हैं, अच्छे जो ग्रेड्स हैं, अच्छे जो मार्क्स हैं वो अचीव कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हमारा मेन टारगेट जो है वो है how to write best answers in university exam. जो भी University exams होते हैं, चाहे ऑफलाइन एग्जामिनेशंस हों चाहे वो ऑनलाइन एग्जामिनेशंस हों, University एग्जामिनेशंस में किस प्रकार आप अपने आंसर्स को बेस्ट तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इस वीडियो में हम इस बात पर चर्चा करेंगे। साथ ही आपको बताएंगे कि उत्तर लिखते समय किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है, क्या-क्या पॉइंट्स आपको मेंशन करने हैं जिससे आपका आंसर जो है वो काफ़ी इफेक्टिव लगे, and how many questions will come. इस बार ऑफलाइन एग्जामिनेशंस हैं तो ओबीई से किस प्रकार डिफरेंट है, क्या कुछ नया होने जा रहा है इस बार ऑफलाइन एग्जामिनेशंस में, इस बारे में भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही क्या पासिंग मार्क्स रखे गए हैं इस बारे में भी आपको बताने का प्रयास करेंगे। सो आप बने रहिए इस वीडियो के साथ, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर आपने इसके पिछले वीडियो को नहीं देखा है जिसमें हमने कुछ बेसिक स्ट्रेटेजीज आपको बताई हैं, तो उसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। आपको सिंपली क्लिक करना है एंड उस वीडियो को देख लेना है एंड जो भी स्ट्रेटेजीज आपको बताई गई हैं उनको अच्छे प्रकार से फॉलो कर लेना है। So let's begin. And first of all students, आप सभी को बता दें कि इस बार आपके ऑफलाइन एग्जामिनेशंस होने जा रहे हैं। इस बार आपके ओपन बुक एग्जामिनेशंस जो हैं वो नहीं कंडक्ट होने जा रहे हैं। तो ऐसे में आप सोच रहे होंगे कि ओपन बुक एग्जामिनेशन से किस प्रकार डिफरेंट हैं ऑफलाइन एग्जामिनेशंस, क्या एक बेसिक पैटर्न होता है ऑफलाइन एग्जामिनेशंस में। तो देखिए, आपको बता दें कि जो ऑफलाइन एग्जामिनेशंस का जो क्वेश्चन पेपर होता है एंड जो जो ओपन बुक एग्जामिनेशंस का जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें बेसिकली ये सबसे पहला डिफरेंस होता है कि ओपन बुक एग्जामिनेशंस के जो क्वेश्चन पेपर्स होते हैं उनमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होते हैं वो सिक्स होते हैं एंड जिनमें से आपको एनी फोर क्वेश्चंस जो अटैम्प्ट करने होते हैं एंड मैक्सिमम मार्क्स जो हैं सेवेंटी फाइव होते हैं एंड जिसमें आपको थ्री प्लस वन आवर आपको दिया जाता है। वहीं अगर हम ऑफलाइन एग्जामिनेशंस की पैटर्न की बात करें तो इसमें भी जो क्वेश्चन पेपर होता है वो सेवेंटी फाइव मार्क्स का होता है, लेकिन इसमें जो है नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो ज़्यादा होते हैं। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो टोटल एट होते हैं। बेसिकली अगर हम पास्ट ईयर पेपर को देखें तो एट जो क्वेश्चन होता है, जो आठवां नंबर का प्रश्न होता है, वो बेसिकली नोट्स बेस्ड होता है, जिसमें आपको फोर ऑप्शंस दिए जाते हैं, जिनमें से आपको एनी टू पर शॉर्ट नोट्स जो हैं वो लिखने होते हैं। वहीं स्टूडेंट्स अगर हम टाइमिंग की बात करें तो इस बार आपको एडिशनल एडिशनल थर्टी मिनट्स जो हैं वो दिए जा रहे हैं। तो इस बार जो आपका एग्जामिनेशंस हैं वो तीन घंटे की बजाय साढ़े तीन घंटे का होगा और मैक्सिमम मार्क्स आपको बता दें कि सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका क्वेश्चन पेपर होगा, जिनमें से एट क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे एंड एनी फोर क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे। एंड आपको एक बात और बता दें कि इस बार एग्जामिनेशंस में आपको काफ़ी चॉइसेस भी देखने को मिलेंगी एंड थर्टी मिनट्स आपको एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। सो, ये कुछ चेंजेस करे गए हैं ऑफलाइन एग्जामिनेशंस में इस बार। I hope आपने नोटिफिकेशन को अच्छे प्रकार से देखा होगा, केयरफुली आपने रीड किया होगा। वहीं स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि 75 मार्क्स में से आपको कितने मार्क्स चाहिए पास होने के लिए, तो देखिए 30 मार्क्स आपको चाहिए होते हैं पास होने के लिए, ठीक है। अब देखिए 30 मार्क्स आप ले आए, इससे कोई बात नहीं बनेगी, आप केवल पास हो जाएं इससे कोई बात नहीं बनेगी। सबसे अच्छी बात तब बनेगी जब आप हाई स्कोर जो है अचीव कर पाएंगे एंड अपने जो आंसर हैं उनको अच्छे प्रकार से लिख पाएंगे, अच्छे प्रकार से रिप्रेजेंट कर पाएंगे, तभी आप ए प्लस या फिर जो ए ग्रेड है वो आप अचीव कर पाएंगे, स्कोर कर पाएंगे। तो ऐसे में आपको ज़रूरत है एक इफेक्टिव answer writing tips की, किस प्रकार आप जो आंसर हैं उसको इफेक्टिवली, आप उसको इफेक्टिवली तरीके से लिख सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिससे एग्जामिनर जो है वो अच्छे प्रकार से आपको गुड मार्क्स जो है, जो गुड ग्रेड्स हैं वो आपको दे। तो आइए अब बात करते हैं how to write best answers in university exam. University exams में आप किस प्रकार आंसर्स को लिख सकते हैं, बेस्ट वे में किस प्रकार आप आन-, अपने आंसर्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए एग्जामिनेशंस चाहे ऑफलाइन हो या फिर ऑनलाइन हो, एक बात तय है कि दोनों ही मोड एग्जामिनेशंस में आपको आंसर जो हैं वो लिखने होते हैं।
ओपन बुक एग्जामिनेशंस में केवल ये डिफरेंस है कि आप उसमें देख कर लिख से देख कर लिखते थे, जो भी आपके पास मटेरियल होता है, जो भी आपके आपके पास गाइड होती हैं, आप उसका यूज़ करते हुए अपने आंसर्स को लिखा करते थे। लेकिन ऑफलाइन एग्जामिनेशंस में आपको मेमोरी चाहिए, ठीक है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं उत्तर लिखते समय किन बातों का आपको ध्यान रखना है, किस प्रकार आप अपने आंसर्स को बेस्ट वे में रिप्रेजेंट करते हुए अच्छे स्कोर जो हैं वो अचीव कर सकते हैं। सो, देखिए फर्स्ट पॉइंट है एनालाइज पास्ट ईयर्स पेपर। जी हाँ, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पास्ट ईयर पेपर्स को एनालाइज करना है। जो पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं उनका आपको अच्छे प्रकार से केयरफुली तरीके से विश्लेषण करना है, एनालाइज करना है। आपको जानना है कि किस प्रकार के क्वेश्चंस जो हैं पास्ट ईयर पेपर्स के अंदर पूछे गए हैं, क्या एक बेसिक पैटर्न रहा है, किस टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चंस को पूछा गया है। तो देखिए फर्स्ट टिप आप लोगों के लिए यही है कि आप पिछले वर्षों के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको केयरफुली तरीके से गौर से एनालाइज करने का प्रयास कीजिए। पास्ट थ्री फोर ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स को अच्छे से केयरफुली तरीके से एनालाइज कीजिए, क्वेश्चंस के पैटर्न को पहचानिए, क्वेश्चंस के पैटर्न को समझिए एंड जो बार बार पूछे जाने वाले जो टॉपिक में से ऐसे पाँच छः टॉपिक चुनिए। यानी कि देखिए जैसे कि आप पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देख रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, at least three to four past year question papers को आप देख रहे हैं एंड आप ये जान पाएंगे कि जो एक टॉपिक है उसमें से किस प्रकार के क्वेश्चंस जो हैं पूछे गए हैं, किस वे में क्वेश्चंस को पूछा जा रहा है एंड ऐसे आप पाँच छः टॉपिक्स को अच्छे प्रकार से कवर कर लीजिए, ठीक है, एंड जान लीजिए कि किस वे में उन टॉपिक्स में से क्वेश्चंस को पूछा जा रहा है, ठीक है। एंड हमने आपको ये बता ही दिया है कि instead of six questions you get only eight questions, four are to be answered. अब देखिए नेक्स्ट है मेक इंटेलिजेंट गैस। जी हाँ, जैसे ही आप पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज करते हैं, केयरफुली तरीके से आप एनालाइज करते हैं, तो आप ये अनुमान लगा सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार क्वेश्चन जो है किस प्रकार पूछे जाएंगे, किस वे में क्वेश्चंस को पूछा जाएगा एंड इस बार किस प्रकार का क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। आप ईजिली पास्ट ईयर पेपर्स को एनालाइज करते हुए अगर आपने केयरफुली तरीके से तीन चार पास्ट ईयर पेपर्स को एनालाइज किया है तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार यानी कि टू के ट्वेंटी टू में किस प्रकार का क्वेश्चन जो है इस टॉपिक में से पूछा जा सकता है। तो देखिए आप इंटेलिजेंट गैस कीजिए, ठीक है। अब देखिए आपको जो गैस करना है वो एकदम समझदारी से करना है, ठीक है। आपको past three four years papers को एनालाइज करना है, ठीक है। समझदारी और विश्वास से आपको गौर से गैस जो है वो करना है।
देन नेक्स्ट है use the questions as answer clue. जी हाँ, देखिए कहीं ना कहीं आपने सुना होगा कि आंसर्स जो हैं वो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस में ही छिपे होते हैं, यानी कि हिडन होते हैं एंड निहित होते हैं, जिन्हें हम पहचान नहीं पाते। तो देखिए आपको बता दें कि आपको हर एक क्वेश्चन को कम से कम तीन से चार बार जो है अच्छे प्रकार से पढ़ना है, एनालाइज करना है। देखिए आपको पता होगा कि हर एक क्वेश्चन को पढ़ने में लगभग 20 सेकंड से भी कम का टाइम लगता है। तो ऐसे में आपसे रिक्वेस्ट है कि आप क्वेश्चन पेपर को अच्छे प्रकार से पहले पढ़ें, हर एक क्वेश्चन को तीन से चार बार अच्छे प्रकार से पढ़ें, समझने का प्रयास करें कि क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, किस वे में आप इसका आंसर जो है वो लिख सकते हैं। देन आंसर जो है वो क्वेश्चन में ही निहित होता है, उसमें जो आइडिया होते हैं, उनमें जो टर्म्स होती हैं, उनमें जो कीवर्ड्स होते हैं, उनको आप पहचानने का प्रयास कीजिए। Answers are explain of ideas, issues stated in the question. देखिए जो भी इश्यूज होते हैं, जो भी आइडियाज़ होते हैं, वो कहीं ना कहीं उस क्वेश्चन के अंदर निहित होते हैं, जिन्हें बस आपको पहचानने की देर होती है। ठीक है, तो आप अच्छे प्रकार से क्वेश्चन को समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है, इंग्लिश मीडियम में जो क्वेश्चन पे जो क्वेश्चन लिखा हुआ है, अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं उस कीवर्ड्स का मतलब क्या है, तो आप जो हिंदी ट्रांसलेशन होती है उसको भी आप समझने एंड पढ़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा जो गैस कर सकते हैं कि हम किस प्रकार इसका आंसर लिखें, क्या पूछा जा रहा है, वो आप हिंदी ट्रांसलेशन को पढ़कर ही कर सकते हैं। और देखिए अगर कोई ट्विस्टेड क्वेश्चन पूछा गया है, कोई घुमाकर क्वेश्चन को पूछा गया है, तो आप उसका स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आंसर जो है वो लिखें। ठीक है, जो एक स्टैंडर्ड आंसर हो सकता है वो आप इसको लिखें। ठीक है, कोई भी अगर ट्विस्टेड क्वेश्चन पूछा गया है, कोई भी घुमा फिरा कर क्वेश्चन को पूछा गया है तो। देन नेक्स्ट पॉइंट है क्लेवरली ऑर्गेनाइज योर आंसर. देखिए जो उत्तर है, जो आंसर है, वो आप बुद्धिमानी तरीके से रखें। ठीक है, अच्छे प्रकार से ऑर्गेनाइज करते हुए आंसर्स को रखें। कहने का तात्पर्य ये, ये है कि आप अपने बेस्ट आंसर को सबसे पहले लिखें, यानी कि जो भी क्वेश्चन आप पे बेस्ट तरीके से आता है आप उसको सबसे पहले अटेम्प्ट करें। ठीक है, उसको नंबर वन की पोजीशन दें, एंड जो आप पे दूसरा बेस्ट आंसर आता है आप उसको नंबर लास्ट की पोजीशन दें, यानी कि उसको फोर्थ नंबर पर रखें। ठीक है, एंड जो आप पे बहुत कम तरीके से आते हैं, ज़्यादा तरीके से नहीं आते हैं, ठीक है, ज़्यादा अच्छे तरीके से आप उनका आंसर नहीं लिख नहीं लिख पाते हैं, तो आप उनको मिडल में रखें। ठीक है, बीच में रखें दो क्वेश्चंस को। इससे क्या होता है कि जो टीचर है, जो एग्जामिनर है, वो आपकी जब कॉपी चेक करता है, ठीक है, तो वो सबसे पहले अपना फोकस जो है आपके आंसर नंबर वन को करता है, आंसर नंबर वन पर देता है अपना सारा फोकस, ठीक है। उसमें देखता है कि आपने किस प्रकार आंसर्स को लिखा है, कि आपने क्या-क्या चीज़ें मेंशन की हैं, ठीक है। तो वहीं से जो एग्जामिनर होता है उसको लगता है कि आपने आंसर अच्छा लिखा है, तो वो बाकी के आंसर्स को नहीं देखता है। बेसिकली आपको पता होगा कि एग्जामिनर जो, जो कि एग्जामिनर है वो आपके सभी के सभी आंसर्स को अच्छे प्रकार से यानी कि, यानी कि पूरे तरीके से नहीं पढ़ता है। वो केवल जो आपने अंडरलाइन की हैं, जो भी आपने बुलेट्स बनाए हैं, ठीक है, जो भी उसमें मेन क्रक्स होता है उस पर ही ध्यान देता है, उस पर ही फोकस करता है। तो ऐसे में आप अपना जो बेस्ट आंसर है उसको पहले नंबर पर रखें, जो आपका सेकंड बेस्ट आंसर है आप उसको लास्ट में लिखें, ठीक है। एंड जो आप पे, जो आप पे अच्छे तरीके से नहीं आते हैं, जो आप पे कम आते हैं, उनको आप बीच में रखें, क्योंकि अक्सर ये देखा गया है कि जो एग्जामिनर है, जो परीक्षक है, वो फर्स्ट एंड जो फाइनल आंसर होता है उस पर ज़्यादा फोकस करते हैं, ज़्यादा गौर फरमाते हैं। सो, देखिए, write first answer on your best prepare topic, choose second best topic at last question, least prepare topic as second and third answer, because examiner pay more attention to your first question than the last and least to middle questions. Then अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, स्ट्रेटेजिक राइटिंग। जी हाँ, स्ट्रेटेजिक राइटिंग की अगर हम बात करें तो देखिए इसमें आपको एक लिखने का तरीका बताया जाता है कि आप किस वे में लिखें, ठीक है, कितना लिखें। तो देखिए काफ़ी स्टूडेंट्स का ये कहना होता है, कमेंट सेक्शन में हमने काफ़ी को रिप्लाई किया है कि वो पूछते हैं कि एक आंसर मिनिमम कितने पेजेस में लिखें, कितने वर्ड्स में एक आंसर को लिखें जिससे आप अच्छे स्कोर जो हैं वो अचीव कर पाएँ। तो देखिए जो पेजेस हैं वो मैटर नहीं करते हैं, लेकिन हमारा कंट्री जो है उसमें जो हमारे कंट्री के जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें यही मैटर करता है कि आपने कितने पेजेस लिखे हैं, ठीक है, आपने कितना ज़्यादा लिखा है। अगर आप ज़्यादा लिखते हैं तो आपको ज़्यादा मार्क्स जो हैं वो दिए जाते हैं। ये हमारे एजुकेशन सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम का एक डिफरेंट पार्ट है, ठीक है। तो देखिए अगर आपको बताएं कि आप मिनिमम कितने पेजेस में आंसर जो हैं वो लिख सकते हैं या फिर कितने वर्ड्स में आप आंसर्स को लिख सकते हैं, तो देखिए आप एटलीस्ट 800 टू 1200 इतने वर्ड्स में एक आंसर जो है वो लिख सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा ही अच्छा लिखना चाहते हैं और ज़्यादा लिखना चाहते हैं और ज़्यादा एक्सपेंड कर कर लिखना चाहते हैं एंड आप बिना अपनी राइटिंग को बिगाड़े ज़्यादा लिख सकते हैं, तो आप इसको 15 फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड तक आप पहुंचा सकते हैं, ठीक है, वर्ड लिमिट जो है। और देखिए अगर हम पेजेस की बात करें तो आप फाइव टू सेवन पेजेस लिख सकते हैं, ठीक है, एक आंसर में, क्योंकि ये भी काफ़ी इफेक्टिव है। एंड आपको ये बता दें कि आप केवल उतना ही लिखें जिस, जितना आपसे पूछा जा रहा है, आप उसका ही उत्तर लिखें जो क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है, उस पर ही आपका फोकस होना चाहिए, आप उसका ही केवल आंसर जो है वो लिखें। अब देखिए बात करते हैं कि उत्तर लिखते समय किन बातों का आपको ध्यान रखना है, या फिर आप कहें आंसर Structure कैसा होना चाहिए। तो देखिए आपको बताया भी है हमने पहले एक दो वीडियोस के अंदर कि आप किस वे में आंसर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं जिससे काफ़ी इफेक्टिव लगे। तो देखिए सबसे पहले आपको बता दें कि आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है, आपको लिखने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। मुझे पता है कि काफ़ी स्टूडेंट्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें लिखने में काफ़ी दिक्कत होती होगी, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनेशंस के दौरान ही वो अपना हाथ जो है वो चला पाते हैं या फिर दस पाँच दिन पहले ही वो ट्राई कर पाते हैं लिखने का। एंड एंड टाइम पर जो आंसर जो हैं वो नहीं लिख पाते हैं एग्जाम आंसर सीट्स के अंदर, ठीक है, एंड जिससे उनका जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी छूट भी जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको बता दें कि आपको अपनी स्पीड पर ध्यान रखना है, ठीक है, किस स्पीड में आप लिख रहे हैं ये आपको ध्यान रखना है। एंड जो आपके, जो आपकी राइटिंग स्किल्स है उस पर आपको ध्यान रखना है, आपकी राइटिंग कैसी है इस पर आपको फोकस करना है, ठीक है। तो ये काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर आपको फोकस करना है। Then अगर हम लिखते, उत्तर लिखते समय किन बातों का ध्यान रखें की बात करें तो देखिए टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप जैसे कि साढ़े तीन घंटे का पेपर है या तीन घंटे का पेपर है तो उसमें आप टाइम को मैनेज कर लीजिए, ठीक है। एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट्स आप क्वेश्चन पेपर को रीडिंग के लिए दीजिए एंड बाकी के टाइम जो है आप उसको बांटते हुए हर एक क्वेश्चन के लिए मैनेज कर लीजिए, ठीक है, फिक्स कर लीजिए। इससे काफ़ी आसानी होगी आपको आंसर लिखते टाइम। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम आंसर Structure की बात करें तो देखिए आपको हमने पहले बताया है कि आंसर Structure में, आंसर के ढांचे में कुछ पॉइंट्स जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनको एग्जामिनेशन जो एग्जामिनर है वो भी देखने का प्रयास करता है। जिसमें फर्स्ट है इंट्रोडक्शन पार्ट, सेकंड होता है body structure part, then third होता है कंक्लूजन एंड डिस्कशन पार्ट। तो देखिए ये तीन पॉइंट जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं from exam point of view. अगर आप इन तीनों पॉइंट्स को आंसर में लिख मेंशन करते हैं तो एग्जामिनेशन जो एग्जामिनर है वो काफ़ी अच्छे मार्क्स जो है वो आपको देने का सोचता है। तो देखिए सबसे पहले होता है इंट्रोडक्शन पार्ट, दूसरा होता है बॉडी पार्ट, थर्ड होता है कंक्लूजन पार्ट। कंक्लूजन पार्ट से जो आपका आंसर है वो और काफ़ी इफेक्टिव लगता है।
तो देखिए, it is more important to know you right answer to the question. First of all you write introduction to the answer, because without giving introduction you will not start a answer. तो देखिए, writing a fitting introduction to your answer. अब देखिए, इंट्रोडक्शन जो है उसमें आप कम से कम 20% जो है उसके अंदर लिखें, ठीक है। इंट्रोडक्शन में आप 20 से 25% जो है वो लिखें। जो भी क्वेश्चन पूछा गया है, जिस भी टॉपिक के बारे में पूछा गया है, उसके इंट्रोडक्शन को आप 20 से 25% लिखें, ठीक है। देन उसका जो कंक्लूजन है, जो फाइनल पार्ट है, कंक्लूजन एंड डिस्कशन पार्ट, उसमें आप कम से कम 20 से 25% उसके अंदर लिखें, जिसमें आप इंट्रोडक्शन को एक अदर वे में लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, कंक्लूजन एंड इंट्रोडक्शन जो है उसके अंदर आपको 20 से 25% लिखना है, ये बात आपको ध्यान रखना है। और जो बाकी बचा परसेंट है 50 टू 65% जो कि आपको बॉडी पार्ट में देना है। बॉडी पार्ट जो है वो इसका मेन पार्ट होता है, ठीक है, जिसके अंदर आप बुलेट्स में भी आंसर लिख सकते हैं, नंबरिंग कर कर भी आंसर्स जो हैं वो लिख सकते हैं। एंड देखिए, डिफरेंट पैराग्राफ्स के माध्यम से भी आप आंसर्स जो हैं वो रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो देखिए, आपको केवल ये तीन जो थ्री पॉइंट्स आपको बताए, introduction part, body part and conclusion and discussion part, ये आपको याद से जरूर मेंशन करके आने हैं, ठीक है। एंड देखिए खास बात, आंसर लिखते टाइम जो भी आपके कंसेप्चुअल से जो रिगार्डिंग जो भी कीवर्ड्स हैं, जो भी टर्म्स हैं, जो भी फ्रेजेस हैं, पॉलिटिकल फ्रेजेस, वो आप ज़रूर मेंशन कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि काफ़ी इफेक्टिव लगता है उनसे आंसर्स जो हैं। और देखिए, जो भी आपको लगता है कि ये चीज़ हमें अंडरलाइन करनी चाहिए, ठीक है, तो आप उस चीज़ को याद से अंडरलाइन कर कर ज़रूर आएँ, ठीक है। तो देखिए, सबसे ज़्यादा फोकस जो है वो एग्जामिनर, जो एग्जामिनर है उसका फोकस जो है सबसे ज़्यादा आपके इंट्रोडक्शन पार्ट पर जाता है सबसे पहले, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि आपको इंट्रोडक्शन जो है अच्छे प्रकार से लिख कर आना है। तो देखिए, ये एक बेसिक आंसर Structure होता है आंसर को रिप्रेजेंट करने का। तो ये थी कुछ बेसिक टिप्स, बेसिक बातें जो आपको पता होनी चाहिए आंसर राइटिंग के दौरान जब आप ऑफलाइन एंड ऑनलाइन एग्जामिनेशंस में आंसर लिखते हैं। तो, तो आई होप आपको ये टिप्स जो हैं अच्छी लगी होंगी एंड आप इन टिप्स को फॉलो करते हुए अच्छे ग्रेड्स जो हैं वो मुकम्मल भी करेंगे, हासिल भी करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि हम Past Year's Question Papers के ऊपर वीडियो लाएं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यूट्यूब कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आप जो हैं पी वाई क्यू सीरीज़ जो हैं वो बहुत जल्द लेकर आएँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अगर आपके कुछ भी क्वेरीज हैं, कुछ भी आपके डाउट्स हैं तो आप via YouTube comment box section में लिखकर सेंड कर सकते हैं। हम पूरा ट्राई करेंगे आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने का। सो डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ thank you for watching this video. Stay home, stay safe, stay indoors.